Welcome everybody, it's your reliable channel PKD Education. मैं हूं जी प्रभात एंड मैं लेकर फिर से आ गया हूं एक न्यू सेशन न्यू टॉपिक। हमेशा की तरह मैं जैसे ही आपके लिए जो टेन क्वेश्चंस लेकर आता हूं, आज भी मैं लेकर आ गया हूं टेन क्वेश्चंस। और ये जो क्लास है हमारा क्लास नंबर फोर्टीन है और हम जो टारगेट है हमारा जून सेशन में ट्वेंटी ट्वेंटी में जो एक एग्ज़ाम होगा UGC NET और जेआरएफ के जो एग्ज़ाम होगा उसी के ऊपर ही मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कशन कर रहा हूँ। और ये जो है आपका सिर्फ पेपर वन का ही मैं क्लास ले रहा हूँ, पेपर टू का क्लास अभी तक नहीं लिया हूँ। जब तक आपका डिमांड नहीं है मैं उसी के ऊपर क्लास स्टार्ट नहीं करूँगा। देखते हैं फ्रेंड्स, ये जो आज का जो क्वेश्चन है वन थर्टी वन से लेकर वन फोर्टी तक क्वेश्चन है और हम देखेंगे ये सब क्वेश्चंस आज हम डिस्कशन करेंगे। और देखते हैं फ्रेंड्स क्या है आज इस सेशन में, कौन सा सब टॉपिक न्यू है और क्या-क्या हम सब कर सकते हैं, देखते हैं डिस्कशन क्या-क्या करेंगे हम। चलो और ज़्यादा लेट नहीं करते हैं और गप्पे जो बहुत ज़्यादा होता है आज सोच रहा हूँ थोड़ा कम कर दूंगा। ये जो गप्पे भी बहुत ज़्यादा नहीं होगा और लंबे भी वीडियो जो बहुत ज़्यादा लंबे हो रहा है इसको लंबे भी बहुत शॉर्ट में हम बनाएंगे आज। देखते हैं फ्रेंड्स क्या है आज इस सेशन में, क्या फिर से न्यू टेन क्वेश्चन है। देखते हैं, चलते हैं हमारा पहला क्वेश्चन के ऊपर क्या है। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग, देखते हैं friends, which of the following statement is true about the theory. इसमें से जो है स्टेटमेंट दिया गया है, ये जो थ्योरी जो ये जो चारों स्टेटमेंट आपको दिया गया है इसमें से जो थ्योरी को कौन रेफर करता है, कौन सा स्टेटमेंट बहुत फॉलो करता है थ्योरी को, एक्सप्लेनेशन कौन सा सिस्टम देता है थ्योरी के ऊपर। It explains phenomena is simple manner, ये जो है एक्सप्लेन करता है फिनोमेना सिंपल मैनर में थ्योरी को लेकर। इट एक्सप्लेन्स तो हाउ एंड व्हाई क्वेश्चंस, ये एक्सप्लेन देता है हाउ एंड व्हाई क्वेश्चंस को। It can be well developed exclamatory explanatory system, sorry ये जो है ये बहुत अच्छे से डेवलप किया गया है एक्सप्लेनेटरी सिस्टम्स को। ये जो थ्योरी के आधार में हम बहुत अच्छे तरह से इसको एक्सप्लेन भी कर सकते हैं। ये क्या एक सिस्टम है, ये क्या कर सकता है थ्योरी, श्योर ऑब्वियसली ये कर सकता है। ये एक फिनोमेना सिंपल मैनर में इसको देखते हैं, सिंपल मैनर में इसको हम डिस्क्राइब कर सकते हैं, सिंपल मैनर में इसको हम समझा सकते हैं, एक्सप्लेन कर सकते हैं। Explain how and why questions को हम थ्योरी के आधार में दे सकते हैं explanations. It can be well developed explanatory system, ये, ये भी एक वेल डेवलप्ड एक्सप्लेनेटरी सिस्टम से थ्योरी है। इसमें से ये जो हमारा option A B and C तीनों ही ऑप्शंस करेक्ट है, इसी की वजह से हमारा ऑप्शन जो डी है ये करेक्ट हो जाएगा हमारा आंसर्स। सो वन थ्री वन इसमें से जो थ्योरी को स्टेटमेंट, कौन सा स्टेटमेंट, तीनों स्टेटमेंट रेफर करते हैं, फॉलो करते हैं। चलो फ्रेंड्स, ये जो वन थर्टी वन हमारा पहला क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन डी है, ऑल ऑफ द अबव।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है फिर से। देखो मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, ये जो क्वेश्चन मैं पढ़ रहा हूँ आप भी मेरे साथ पढ़ो और ये जो ऑप्शन ऑप्शंस को भी आप ठीक से समझो और इसको आप खुद पे ही आंसर देने के लिए ट्राई करो। जब भी मैं आपको आंसर बोलूँगा आप उसको सिर्फ मैच कर देना, अगर कुछ भी डाउट होगा मुझे आप कमेंट में भेज देना, मैं आपको फिर से अब एक्सप्लेनेशन फिर से एक्सप्लेनेशन दे दूंगा। देखिए friends, which of the following is a function of theory. इसमें से जो है जो थ्योरी का फंक्शन क्या है, कौन सा स्टेटमेंट फॉलो करता है थ्योरी को लेकर, फंक्शन क्या है थ्योरी का। समराइजिंग द करंट नॉलेज, ये क्या समराइज करता है, फंक्शन एक फंक्शन है ये समराइज करता है। देखते हैं क्या है इसमें से, ये, ये देखते हैं। सेकंड क्या है, मेकिंग प्रिडिक्शंस, ये क्या प्रिडिक्शन भी करता है। देखते हैं। सी एक्सप्लेनिंग फिनोमेना, ये क्या फंक्शन है थ्योरी का। ऑल ऑफ द अबव, इसमें से कौन सा ऑप्शन होगा आप खुद पे ही ट्राई कीजिए। वो समराइज भी करता है करंट नॉलेज को, मेकिंग प्रिडिक्शन भी देता है वो, और एक्सप्लेनिंग फिनोमेना, ये जो एक्सप्लेन करता है फिनोमेना इसको ही वो एक्सप्लेनेशन देता है। इसमें से फिर से हमारा ऑप्शन हो गया क्या, option D is the correct answer, all of A B and C, ये तीनों ही ऑप्शंस करेक्ट हैं इसके ऊपर। इसमें से जो फंक्शन है थ्योरी का, ये तीनों ही स्टेटमेंट्स करेक्ट है, तीनों ही फंक्शन है थ्योरी का इसमें से। देखते हैं फ्रेंड्स, आज का क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये डेली बेसिस में जो क्वेश्चंस लाता हूँ बहुत ज़्यादा important exam point of view के आधार में है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू को अगर आप देखेंगे तो ये सब क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी तो हम जो टीचिंग एप्टीट्यूड का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम सब डिस्कशन कर चुके हैं पहले से ही। आज जो ये जो सेशन चल रहा है, ये जो सेशन अभी से चल रहा है, ये दो दिन पहले से जो चल रहा है, ये जो सेशन आपका रिसर्च एप्टीट्यूड के बारे में क्वेश्चन सब मैं लेकर आया हूँ। देखते हैं फ्रेंड्स, और ज़्यादा लेट नहीं करते हैं, चलो थर्ड क्वेश्चन के ऊपर जाते हैं हम। क्या है थर्ड क्वेश्चन, देखते हैं फिर से। The feasibility of a research study generally depends on, ये जो फिजिबिलिटी रिसर्च स्टडी वो डिपेंड किसके ऊपर है, किस फैक्टर के ऊपर डिपेंड है, देखते हैं। वो जो रिसर्च स्टडी है, कॉस्ट फैक्टर, ये यह बहुत मायने रखता है। Cost factor, time required to conduct research, क्या ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। वो जो कंडक्ट कितने टाइम चाहिए एक कंडक्ट करने के लिए रिसर्च को, स्किल सेट द रिसर्चर, या फिर जो भी रिसर्चर है उसका स्किल्स भी बहुत नेसेसरी है। इसमें से कौन सा फैक्टर्स आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सा फैक्टर्स डिपेंड है रिसर्च के रिसर्च स्टडी के ऊपर में, आपको क्या आंसर लगता है इसमें से, थोड़ा आप आंसर दीजिए क्या है। फिर से option D is the correct answer. क्यों? इसमें से कॉस्ट फैक्टर भी इम्पोर्टेंट टॉपिक है और टाइम रिक्वायर भी, कितने टाइम लेंगे एक रिसर्च को करने के लिए। ये जो रिसर्चर जो भी है वो रिसर्च जो कर रहे हैं उनका स्किल्स भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो इसी के वजह से ये जो डी ऑप्शन है करेक्ट है। मैं आपको पहले भी एक सोल्यूशन दिया था, आप देखेंगे जो ऑल ऑफ द अबव जहाँ पर भी है आप पहले पढ़ेंगे इसमें से कौन-कौन सा ऑप्शन दिया गया है और इसमें से देखेंगे पॉजिटिव नेगेटिव आप थोड़ा सोचेंगे इसमें से। कॉस्ट फैक्टर भी एक पॉजिटिव चीज़ है, टाइम ये भी एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, और स्किल्स ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो इसमें से तीनों ही पॉजिटिव है, नेगेटिव कोई भी नहीं इसमें से। सो आप श्योर हो जाएंगे इसमें से ऑल अबव आंसर ही होगा, करेक्ट आंसर होगा। सो यही एक तरीका है इसको सब एलिमिनेट करके चेक करने का। सो चलो फ्रेंड्स, ये था हमारा थर्ड क्वेश्चन। सो इसका भी आंसर क्या है, all the above, option D is the correct answer. चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। आप ट्राई कर रहे हैं ना मेरे साथ, आप ट्राई कीजिए, बहुत मजा आएगा क्वेश्चंस को डिस्कशन करने के लिए। The experimental study is based on, ये जो एक्सपेरिमेंटल स्टडी है वो किसके ऊपर बेस है, कौन कौन से ऐसा फैक्टर्स है, देखते हैं। लॉ ऑफ सिंगल वेरिएबल, के ये लॉ ऑफ सिंगल वेरिएबल हो सकता है, देखते हैं क्या है। Law of single variable, second क्या दिया गया है, manipulations, third both A and B, fourth none of the above भी है यहाँ पर। आपको क्या आंसर लगता है इसमें से? लॉ ऑफ सिंगल वेरिएबल ये एक फैक्टर है जो कि हमारा एक्सपेरिमेंटल स्टडी को हेल्पफुल होता है बेस से, और मैनिपुलेशन, ये दोनों ही फैक्टर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो इसी की वजह से option C is the correct answer, option D नहीं होगा इसमें से, नॉन ऑफ the above नहीं होगा इसमें से। सो, इसमें से आपका जो फ्रेंड ये जो ऑप्शन है option D, option C, option C is the correct answer. So ये जो दोनों ही स्टडी के रिसर्च एक्सपेरिमेंटल स्टडी के लिए ये दोनों ही फैक्टर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, law of single variable and manipulation. So इसमें से option C is the correct answer. आपको ये सबको थोड़ा रिमेंबर करना पड़ेगा, आपको दो तीन बार इस वीडियो को देखकर इसको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। सो इसी, सो आपका बहुत जल्द स्पीड हो जाएगा, एग्जाम भी बहुत कम दिन रहेगा। सो इसी की वजह से आप बहुत ज़्यादा आपका टाइम भी बहुत ज़्यादा दीजिए पढ़ाई के ऊपर। चलते हैं फ्रेंड्स, इसका जो 134 जो एक्सपेरिमेंटल स्टडी वो दोनों ही फैक्टर्स बहुत ज़्यादा इसके ऊपर बेस्ट है, law of single variable and manipulations. Next question देखते हैं क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन। चलो friends, The approach which is based on the assumptions that social phenomena can be explained by observing cause and effect. एक अप्रोच है, इसमें से कौन सा अप्रोच करेक्ट है जो कि बेस्ड है assumptions that social phenomena can be explained by observing cause and effect. वो जो सोशल एक फिनोमेना है वो एक्सप्लेन करते हैं बहुत अच्छे से किसके द्वारा, ऑब्जर्विंग कॉज एंड जो इफेक्ट फैक्टर है इसको वो ऑब्जर्व करते हैं। सो इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा देखते हैं फ्रेंड्स। आपको क्या लगता है इसमें से आंसर कौन सा लगता है आपको इसमें से, देखते हैं फ्रेंड्स क्या है इसमें से आंसर। फर्स्ट ऑप्शन किया दिया गया है positivism, interpretivism, quantitative, none of the above. इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, आपको क्या लग रहा है? ये जो अप्रोच है जो कि बेस्ड है एजम्पशंस के ऊपर, आप इसको थोड़ा याद कर ले। चलो हम हमारा कलर थोड़ा चेंज कर देते हैं।
ये जो है आपका जो एजम्पशंस के ऊपर है, बेस्ड ऑन एजम्पशंस के ऊपर, ये जो फिर सोशल फिनोमेना कैन एक्सप्लेन करता है ऑब्जर्विंग कॉज एंड इफेक्ट। ये जो है, ये जो बेसिकली हमें एक्सप्लेनेशन देता है पॉजिटिविज्म के ऊपर में। सो, ये जो 135 ये जो अप्रोच है, ये जो पॉजिटिविज्म एक अप्रोच है जो कि इस सारे जो कॉज एंड इफेक्ट को ऑब्जर्व करता है। सो, इसमें से नॉन ऑफ अबव तो नहीं होगा, क्वांटिटेटिव भी नहीं होगा, इंटरप्रिटिज्म भी नहीं होगा। सो, इसमें से positivism is the correct answer. आप इसको थोड़ा याद कर लेना ये जो क्वेश्चन है। The approach which is based on the assumptions, assumption से लेकर basically positivism is the correct answer. So आपको इसको थोड़ा याद कर लेना, positivism is the correct answer. Next question क्या है, research can be classified as. ये जो रिसर्च है वो क्लासिफाइड क्या क्या है, कितने टाइप का रिसर्च है देखते हैं अब हम। ऑप्शंस क्या क्या है, basic, applied and action research. ये जो बेसिक है, अप्लाइड है, एक्शन रिसर्च है। और बी में क्या दिया गया है, क्वांटिटेटिव, क्वालिटेटिव, ये दोनों रिसर्च है। सी में philosophical, historical, survey and experimental. और इसमें से ऑल ऑफ the above, इसमें से फिर से एक ऑप्शन दिया गया है। इसमें से आपको कौन सा आंसर करेक्ट लगता है देखते हैं। इसमें से ये सभी आंसर करेक्ट है। रिसर्च को क्लासीफाई किया गया है basic, applied, action, quantitative, qualitative, philosophical, historical, survey, experimental, इस तरह सभी इसका एक क्लासिफिकेशन से। सो इसी की वजह से इसका option D is the correct answer, all of the F of is the correct answer. ये जो है रिसर्च को क्लासीफाई किया गया है, ए बी सी जो तीनों है इसमें से सभी इसका पार्ट है। So option D is the correct answer. चलो next question, the two main approaches of a researcher. इसमें से जो दो दोनों बहुत ज़्यादा अप्रोच है हम रिसर्च में यूज करते हैं, को वो दोनों जो है वो दो अप्रोच है, वो कौन सा अप्रोच है हमको अभी खोज कर निकालना होगा। देखते हैं इसमें से कौन सा बहुत ज़्यादा यूज करते हैं हम अप्रोच में, ये मेन अप्रोचेस कौन है इसमें से। Data collection and data analysis, इसमें से जो है data collection and data analysis एक दिया गया है, देखते हैं नेक्स्ट क्या है। और सेकेंड सर्वे एंड क्वेश्चनरीज, ये एक मेथड है, survey, questionnaires, sampling and data collection, qualitative, quantitative. आप एक याद रख लेना हमेशा, ये जो दोनों मेन अप्रोचेस है हम जो रिसर्च के लिए यूज करते हैं वो दोनों हैं क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव। ये जो ऑप्शन डी है, option D is the correct answer.
क्यू एंड क्यू, ये दोनों बहुत ज़्यादा इम-, आप थोड़ा इसको याद रखना, क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव, ये दोनों ही अप्रोच मेन अप्रोचेस है रिसर्च के लिए। सो 137 जो है हमारा क्वेश्चन से टू अप्रोचेस, वो दोनों है क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव। चलो फ्रेंड्स, और ज़्यादा लेट नहीं करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन के जाने से पहले मैं आपको कुछ बता देता हूँ। ये जो क्वेश्चन है आप थोड़ा सीरियसली देखेंगे, प्रैक्टिस करेंगे और ये जो क्लासेस है डेली बेसिस में जो क्लासेस लेकर आता हूँ, आपको इसको बार-बार आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। फिर भी आपके पास अगर कुछ बुक्स है तो इसको भी आप थोड़ा रेफर कर लेना। और आपका डेली बेसिस में जो भी कुछ क्वेश्चंस आपको एराइज होगा दिमाग में, सो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको इसका आंसर उस कमेंट में ही आपको दे दूंगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वालिटेटिव रिसर्च इज। देखो अब पहले हमारा आया था ये जो क्वालिटेटिव क्वांटिटी दोनों आया था, और ये जो टर्म्स है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, क्वालिटेटिव रिसर्च इज व्हाट। देखते हैं क्वालिटेटिव रिसर्च क्या है। Without any specific purpose, primarily concerned with in-depth explorations and phenomena, explorations of phenomena, deals with the collection and analysis of numerical data, none other. ये जो है वो प्राइमरली देखते हैं वन क्वालिटेटिव रिसर्च इज, आपको क्या लगता है इसमें से आंसर ये जो है प्राइमरली कंसर्न करता है in depth explorations of phenomena. ये जो क्वालिटेटिव है इसको आप याद रख लेना, ये जो है प्राइमरी प्राइमरली कंसर्न करता है इन डेप्थ एक्सप्लेनेशन, बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन देता है, डेप्थली जाकर एक्सप्लेनेशन देता है ये जो क्वालिटेटिव इंफॉर्मेशन। सो इसमें से option B is the correct answer. Qualitative research is primarily concerned with in depth explanation of phenomena. आप ये जो क्लासेस हमारा चल रहा है डेली बेसिस में, इसको आप लाइक कर देना, शेयर भी कर देना, और आपके फ्रेंड सर्किल में जो कुछ भी उनको भी आप ये जो क्लासेस चल रहा है फ्री में जो क्लासेस चल रहा है इसको आपको शेयर करके उनको भी बोल देना ये चैनल को Subscribe कर दें, और आपके सामने जो बेल का आइकन होगा इसको भी क्लिक कर देना। जो भी नोट मेरा डेली बेसिस में जो भी कुछ क्लासेस जा रहा है, मैं जो भी कुछ प्रोवाइड करता हूँ, पहले आप देखने के लिए वो बेल आइकन को भी क्लिक कर देना। ये जो ऑल ऑल आएगा नोटिफिकेशन, इसको भी ऑन कर देना आप सब। सो, देखते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आप सबके लिए। कुछ टर्म्स आ गया, इस टर्म्स को हमको याद रखना पड़ेगा। देखते हैं कौन कौन सा टर्म्स है इसमें से। हिस्टोरिकल मेथड एक है, ये जो हिस्टोरिकल मेथड है क्या है हिस्टोरिकल मतलब इसका क्या है? हिस्टोरिकल मतलब हम जो हिस्ट्री पढ़ते हैं कुछ पास्ट इवेंट्स को वो डिपेंड करता है, जो कि इवेंट्स सब आकर हो चुका है, वो इवेंट सब हो गया है पहले से ही। हिस्टोरिकल मेथड जब भी आएगा आप इसको याद रखना, पास्ट इवेंट्स को समझाएगा हिस्टोरिकल। सर्वे मेथड्स, इसका मतलब क्या है, हम अभी जो सर्वे कर रहे हैं फील्ड में, रियलिटी में अभी जो हम सर्वे करते हैं वो किसके ऊपर आधार है, वो बेसिकली प्रेजेंट सिचुएशंस और प्रेजेंट इवेंट्स को वो एक्सप्लेन करेगा। और फिलोसॉफिकल मेथड, फिलोसॉफी इसका मतलब क्या है, कुछ वो दिमाग में सोच रहा होगा, फिलोसॉफी जो जो फिलोसोफर है वो सब क्या विजन देखते हैं क्या आगे हो सकता है, वो बहुत ज़्यादा विजन लगाकर देखते हैं। सो बेसिकली जो फिलोसॉफिकल मेथड है वो विजन को रेफर करते हैं। और एक्सपेरिमेंटल मेथड, ये जो बेसिकली एक्सपेरिमेंट, एक जो साइंटिस्ट है और फिर जो भी कुछ टर्म्स है, जो एक्सपेरिमेंटल मेथड है वो बेसिकली किसकी किसी टर्म्स को समझाता है, फ्यूचर एक्शंस। वो जो भी कुछ एक्सपेरिमेंट करते हैं वो फ्यूचर में उनको बहुत बेनिफिशियल हो सक-, होगा, होगा। सो एक्सपेरिमेंट मेथड जो वो फ्यूचर एक्शन है। देखो मेरे साथ फिर से एक आप रिपीट कर दो, हिस्टोरिकल मेथड पास्ट इवेंट को रेफर करता है, सर्वे मेथड जो कि करंट सिचुएशन मतलब प्रेजेंट इवेंट को रेफर करता है, फिलोसॉफिकल मेथड वो एक विजन को शो करता है, विजन देखते हैं वो क्या होगा पहले एक देखते हैं वो सोचते हैं। एक्सपेरिमेंटल जो फ्यूचर एक्शन जो कि आपको एक्सपेरिमेंट आप करते हैं जो आपको फ्यूचर में एक्शन लेने के लिए आप जो एक्सपेरिमेंट करते हैं, ये जो मेथड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जो इसमें से जो चार जो क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इसमें से एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के। देखते हैं, ये तो आपका सेकेंड लास्ट था और हम आगे हमारा लास्ट क्वेश्चन के मतलब टेन नंबर क्वेश्चन के देखते हैं। Which of the following research specifically requires objectively to discover facts and causes from data gathered for this purpose? ये जो है रिसर्च है वो स्पेसिफिकली नेसेसरी है ऑब्जेक्टिवली और to discover facts and cause, हमें कुछ डिस्कवर करना है कुछ फैक्ट्स एंड कॉज को, किससे डाटा गैदर करके, कुछ पर्पोज है, इंपॉर्टेंट पर्पोज है, डाटा गैदर करके हमें कुछ डिस्कवर करना है फैक्ट्स एंड कॉजेस का। सो, इसी को बेसिकली कौन सा रिसर्च फॉलो करता है, quantitative research, fundamental research, qualitative research और एक्शन रिसर्च। आपको कौन सा आंसर लगता है? देखो आप एक टर्म को सिर्फ याद रखना, हमें क्या करना है, डाटा को गैदर करना है। सॉरी हम तो पेन लेना भूल गए हैं। देखो डाटा को गैदर करना है पहले, ये जो डाटा गैदर है इसको बेसिकली हमें क्वांटिटी के थ्रू से ही डाटा हमें चाहिए। इस बहुत ज़्यादा जितना डाटा होगा उतना डाटा अगर हम ले सकें तो ये जो डाटा गैदर होकर हम एक डिस्कवर कर सकते हैं। सो इसी की वजह से option A is the correct answer. ये जो है क्वांटिटेटिव रिसर्च, क्वांट कुछ क्वांटिटी को ये रेफर करता है। डाटा गैदर करके हम कुछ क्वांटिटेटिव, इसको बेसिकली एक रिसर्च फॉलो करता है quantitative research. So A D wrong, C wrong, B also wrong. So option A is the correct answer. इसमें ये तो था आपका जो डाटा गैदर, आप इसमें से सिर्फ एक ही टर्म को समझेंगे हमें क्या करना होगा, हमारे कुछ पर्पज है, कुछ हमें कुछ डिस्कवर करना चाहते हैं, कुछ फैक्ट्स एंड कॉजेस को, इसी की वजह से हम डाटा को गैदर करेंगे। हमें बहुत ज़्यादा ह्यूज अमाउंट का डाटा चाहिए और इसी की वजह से ये जो है वो किस तरह का रिसर्च को फॉलो करता है, वो क्वांटिटेटिव रिसर्च को बेसिकली फॉलो करेगा। सो इसी की वजह से option A is the correct answer. ये था आप सबका लास्ट को लास्ट क्वेश्चन था। और फ्रेंड्स ये जो आज था बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टेन क्वेश्चंस था। मैं चाहता हूँ आप इस क्वेश्चंस को खुद पे ही फिर से ट्राई कीजिए क्लास ख़त्म होने के बाद। और ये जो वीडियो है आपको बहुत ज़्यादा देखिए और ख़ुद पे ही आपके पास जो बुक्स है उसको भी आपको ट्राई कीजिए। एग्ज़ाम बहुत पास आ गया है, कब भी एग्ज़ाम हो सकता है, कुछ भी गारंटी नहीं है। सो ये जो लॉकडाउन चल रहा है, लॉकडाउन उठने के बाद हर कभी भी एग्ज़ाम हो सकता है। इसी की वजह से आप बहुत ज़्यादा लेट नहीं कीजिए और ये जो क्लासेस है आप सब इसको रेफर कीजिए। सो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर भी कीजिए और आपके फ्रेंड्स को बोलिए, वो भी इसको सब्सक्राइब कर देंगे और इसको बहुत ज़्यादा आप जो सब्सक्राइब कर दीजिए और आपकी फ्रेंड सर्कल में जो भी है, जो भी कोई है उसको भी बोल देना सब्सक्राइब कर लीजिए और इसमें जो बेल आइकन है उसको भी जो ऑल नोटिफिकेशन को आप ऑन कर देना चाहिए। तो मैं चाहता हूँ इसके आज जो क्वेश्चन है या फिर पहले जो भी कुछ क्वेश्चन था, अगर कुछ भी डाउट है आप मुझे कमेंट कमेंट में क्वेश्चन भी पूछ देंगे। सो, मैं आपका हर क्वेश्चन का आंसर्स उस कमेंट में कमेंट के नीचे ही दे दूंगा। So thank you friends, all the best. और आप आपका जो क्लास है ये जो आपका पढ़ाई भी जारी रखिए और आप इसको डिसकंटिन्यू नहीं कीजिए। और रेगुलर बेसिस पे अब मैं जो वीडियो सब प्रोवाइड कर रहा हूँ, क्लासेस जो आपको दे रहा हूँ, इसको भी आप रेगुलर बेसिस पे देख लीजिए। Thank you friends, all the best.